प्रीति नागपाल का प्रश्न है, नमस्कार सर, मैंने भी टैरो सीखा है, लेकिन कभी-कभी प्रिडिक्शन करते टाइम किसी कार्ड पर ब्लैंक हो जाती हूँ, ऐसा क्यों होता है? प्रीति, जो ब्लैंकनेस जो हमें आती है ना, वो बहुत कुछ हमें कुछ कहीं ना कहीं हमारी मनोदशा के बारे में बताती है। <clears throat> ब्लैंकनेस हमें सिर्फ ये बता रही है कि कुछ ऐसे मैसेजेस हैं जहाँ पे आप, जहाँ पे जो है शब्द काम नहीं करेंगे। TarotReading करते समय बहुत बार जो है एक आदमी जो है ब्लैंक हो जाता है। उस समय ब्लैंक जब हमें जो है उस स्थिति को भी स्वीकार करना है, और अगर अंदर से उस वक्त कोई मैसेज नहीं आ रहा है तो ज़बरदस्ती नहीं करनी है हमें अपने साथ। हमें सिंपली जो है उस ब्लैंकनेस के अंदर जो है प्रवेश कर जाना है और सिंपली जो है हमें बड़े ऑनेस्टी के साथ जो है दूसरे व्यक्ति को ये बोलना है कि इस वक्त जो है तुम्हारे लिए कोई मैसेज नहीं है <clears throat> और मैं आपको अपनी तरफ से कोई मैसेज नहीं देना चाहती, मैं चाहती हूँ आपको डिवाइन का मैसेज जो है मैं दे सकूँ। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि उस ब्लैंकनेस को जो है बहुत ब्यूटीफुली जो है एक्सेप्ट करना है, क्योंकि बहुत बार ब्लैंकनेस जो है आपको कुछ एक डिवाइन मैसेज जो है आपको प्रदान करेगी, लेकिन पूरे स्वीकार के साथ जो है उस वक्त हड़बड़ा नहीं जाना, उस वक्त घबरा नहीं जाना, उस वक्त जो है एक तरह से अपने आप को परेशान नहीं हो जाना कि मेरे अंदर से जो है ये ब्लैंकनेस क्यों आ गई। ब्लैंकनेस भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, इस क्षण के लिए आपको ज़रूरत है, कुछ कुछ आपको जो है वो ब्लैंकनेस जो है मैसेज देना चाहती है, क्योंकि कई बार जो है आपका मन जो है केपेबल नहीं होता उस ब्लैंक मैसेज को समझने के लिए। आपके भीतर के भाव, आपका भीतर का हृदय जो है वो केपेबल होता है उसको समझने के लिए। तो जब ब्लैंक घटे तो अलाउ करो उस ब्लैंक को जो है पी जाओ, स्वीकार कर लो। थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन मैसेज जो है प्रकट होगा, और जब प्रकट होगा तब दूसरे को जो है वो जो जेन्युइन मैसेज है वो मैसेज जो है दिया जा सकता है। तो कोई चिंता की बात नहीं है। अगर कोई मैसेज नहीं आया है, अगर ब्लैंकनेस आ गई है, वो भी ठीक है, वो भी शुभ है, उसमें भी कुछ ना कुछ अच्छा है।